नमस्कार आप सभी का एक बर फिर से बहुत-बहुत स्वागत है कॉम्पटिशन कम्यूनिटी में चानाकी ने एक बहुत ही अच्छी बात कही थी चानाकी ने कहा था कि जो सिक्षा आपको समय और अनुभों से मिलता है वो सिक्षा आपको किसी और माध्यम से नहीं मिल सकता और उन्होंने ये भी कहा था कि एक समझदार व्यक्ति वही होता है जो असफल व्यक्ति से कुछ सीख कर आगे बढ़ता है और वह जल्दी सफल हो जाता है और चानकी जी ने ये भी कहा था कि सफल और असफल व्यक्तियों को यानि कि दोनों ही प्रकार के व्यक्ति को आपको सुनना चाहिए क्यों? क्योंकि सफल व्यक्ति से आपका आख में विश्वास बढ़ता है और असफल व्यक्ति से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है क्यों? क्योंकि असफल व्यक्ति कौन सी ऐसी गलतियों की वज़ा से सफल नहीं हो पाए तो आपको ये भी जानने को मिल सकता है तो आज हम जिस सक्सियत से आपको मिलवाने वाले हैं उन्होंने कई असफलताइं देखी और उन असफलताओं के बाद आज वो एक बहुत ही सक्सेसफूल इनसान है और आज इस सेशन में आपको इनसे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है हम बात कर रहे हैं और आज आपको मिलवाने वाले हैं कभी गुपता सर से तो सर इस सेशन में सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है पहले तो मैं यह आपको बता दू कि इस इंटरिव्यू सेशन का मकसद क्या है तो अगर आप बिगनर्स हैं या फिर बार बार असफल हो रहे हैं और आप सफल होना चाहते हैं तो इस सेशन को आपको सुरू से लेकर अन तक जरूर देखना चाहिए और इसे बहुत ध्यान से ही फॉलो कीजेगा ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कई ऐसे एक्जामपल हैं जो सफल और असफल व्यक्ति को सुन कर या फिर उन से सीख कर कई लोग आज सफल हुए हैं तो कवी सर से आज आपको मिलकर बहुत कुछ जानने को मिलेगा इनकी जर्नी कैसे रही इन्होंने आप विस्वास नहीं करोगे इन्होंने तीन टाइम्स यूपीस्जी का मेंस एक्जामिनेशन दिया है फॉर टाइम्स इन्होंने CGPSC एक्जाम को क्रेक किया है और इतने ही टाइम्स यानशन ञें वौर टाइम्स इन्होंने SSC भी क्रेक किया है तो इनके पास में एक बहुत ही लंबा अनुबह है तो आप इनसे सीख कर इनसे कुछ टिप्स लेकर आप भी एक सफल व्यक्ति बन सकते हो कवी सर एक बर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो शुरू करते हैं सबसे पहले सर आप अपने बारे में कुछ बताएं मैं कवी गुपता वर्तमान में पुलिस मुख्याले में एडिशनल स्पी के रूप में पदस्थ हूं इस पत्पे मेरा सेलेक्शन 2008 की PSC के माध्यम से सन 2013 में हुआ था इस पत्प में आने से पहले मैं 2006-2008 तक एनसेसो में स्टैस्टिकल इंवेस्टिकेटर रहा और दोज़र आठ से तेरा तक मैं सी एजी में असिस्टेंट ओडिट ऑफिसर रहा यह दोनों पोस्ट जो मुझे मिले थे यह SSC एक्जाम के थूर मुझे मिलें कुल मिला करके यहिदी अपनेastics कि जरनी की बात कर रहू मैं तो मैंने कुल मिला करके पांच बार मुझे SSC में फाइनल सेलेक्शन, चार बार PSC में फाइनल सेलेक्शन, और तीन बार UPSC मेंस लिखने का मुझे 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 जी सर जैसे आपने बताया आपने टीन टाइमस UPSC मेंस लिखा और उसके बाद आपने फोर टाइमस CGPSC क्रैक कि तो सर यूपियस से जर्णी के दौरान कहा पर ऐसी कमी रह गई कि आप मेन से आगे नहीं बढ़ पाएं सबसे पहले तो मैं यह बताओ कि मैं एक बहुत ही औसत दर्जे का स्टूडेंट था 2003 में मेरा ग्रिजुएशन कम्ट्रीट हुआ और इसके बाद मैंने यह ठाना कि मुझे अब कुछ अपने लाइफ में करना है मैं एक छोटी सी नौकरी करता था पूने में डेटा इंट्री ऑपरेटर की और इसी बीच में मुझे यह लगा कि मैं अपने जो मुझे शिक्षा मिली है जो मेरे पैरेंट्स ने मुझे इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करवाई कि मेरे बोर्ड रहा और इतनी अच्छी मेरे एडुकेशन हुआ इसके साथ मैंने जस्टिस नहीं किया है उसके बाद से मैंने ठाना कि मुझे यूपीएससी का एक्जाम लिखना है और उसके बाद से मैं यूपीएसी के त्यारी करना है स्टार्ट किया लेकिन चुकि मेरा फॉंडेशन था नीव था वो स्टॉंग नहीं था बहुत ज्यादा स्टॉंग नहीं था तो इसके कारण मुझे काफी स्ट्रगल करना पड़ा वह एक रीजन बना कि मुझे यूपीएसी में सेलेक्शन नहीं मिल पाया फाइनली दूसरा रीजन मैं जो समझता हूं कि मुझ मुझे मैं चुकि मध्यम वर्गी परिवार चाहता था और मेरे सामने बाकी इस्टुएंट्स के तरह ही सोशल प्रेशर पीर प्रेशर भी था कि जल्दी से जॉब करना है बच्चा क्या करना है तो यह प्रेशर इतना ज्यादा कि मुझे ऐसा लगता था कि यूपीएसी के सब्सक्राइब होती रहेंगी लेकिन इसके साथ ही साथ जो है एक कोई भी नौकरी मिल जाए मुझे शास की नौकरी मिल जाए तो भी में लिए अचीवमेंट होगा तो लगाता जॉब करता रहा और गोल जो मेरा अल्टिमेट था उससे बीच बीच में वो डेविएशन होत मुझे मन हुआ कि मुझे पीजिक को टॉप करना है तो उसकार प्यक्ष्ट को नी छोड़ पाया और यूपीजिद दिया तो मुझे लगता है वह एक एहम गल्ती में ने कर दी शायद उसमें मैं अग्जाम करता तो शायद मैं वह अग्जाम कर पाता तो इस तरीके से एक त बहुत पड़ी बात है कि तीन टाइम आपने यूपीसी का मेंस लिखा उसके बाद फोर टाइम सबसे जी पेसी को क्रैक कर चुके हैं सर मेरा अगला सवाल आपसे ही है कि बहुत सारे ऐसे होते हैं कि जैसे उनका बैगराउंड अलग अलग होता है सिविल सर्विसेस में आने बहुत महनत करना पड़ेगा और इसमें सक्सेस का जो रेसियो होता है वह भी बहुत कम होता है तो आपकी लाइफ में जब आपने सोचा कि आपको सेविल सर्विसेस में जाना है तो वह कौन सा मोर था जिस वक्त आपने यह सोचा कि आपको सेविल सर्विसेस में जाना है जै गया मेरे पैंट ज्वारा उसके साथ मैंने जस्टिस नहीं किया है और यही वो च्छन्ड था जब मैंने यूपीएस्टी की और अपना कदम बढ़ाया और त्यारी सर हरी वह एस्पिरेंट्स जो सोचता है कि मुझे सेविल सर्वेसिस में जाना चाहिए मुझे कोई भी एक्जामिनेशन हो सकता है तो उसके अंदर वो कौन सा गु नहीं कर पहूंगा हर किसी के मन में सवाल आता है तो आपका इतना लंबा सफर रहा, इतना experience रहा आपके पूरे life में, तो वो कौन सा गुन होना चाहिए उसके अंदर, जिससे उसे लगे कि यह वो इस exam को crack कर सकता है, बहुत सही सवाल आपके पूछा है, आनन जी, एक जो basic trait मैं बताना चाहूंगा, जो एक aspirant में होना चाहिए, वो है जिग्या जिग्यासा, मेरी समझ में, बिल्कुल सब, यह जो जिग्यासा है, यह हम सभी में होती है, बच्पन में, बहुत होती है, और उस समय हम बेबाकी से सवाल पूछते हैं, जानने के कोशिश करते हैं, लेकिन एक एज के बाद यह जिग्यासा जो है, वो धिरे-देर कम होते जा एक a civil servant में वो हे कि आपको नंकीवल के तौह जो हो री है विलकि आपके प्रदेश में आपके देश में यहां तो कि पूरे दुनिया में क्या हो रही है क्यों चाहिए इसको जानने के शोशाई जरूर होनी चाहिए थी आपको एक civil servant बनाएगा बलकि एक आपको एक aware citizen भी बनाएगा जो कि आपको जीवन के हर छंड में आपको वो मदद करेगा और जो 90% aspirants होते हैं वो इसलिए civil services को जोइन करना चाहते हैं कि उनके पास में power आएगा society में उनका रुत्वा बढ़ेगा लेकिन अगर अगर आपको सच में civil services exam को crack करना है तो ये वाला जगूर है वो तो बिलकुल नहीं होना चाहिए क्यों सरी इस पर सही कहाना मैंने पावर देखे मैं तूबी रिलिस्टिक मैं यह कहूंगा कि एक आस्पेक्ट है कि युवा इसकी और अकरशित होते हैं कि आपको एक authority मिलती है लेकिन इसका दूसरा पक्ष भी यह है कि जब आपको authority मिलती है तो उसके सांसी साथ आपको responsibility मिलती है और वो responsibility कहीं ज्यादा मंच है जहां पर आप बहुत सारे लोगों का जीवन अपने काम से प्रहाइद कर सकते हैं तो इसको इस तरीके से लिया जाना चाहिए कि आपको एक मंच मिलता है कि आप शायद निजी छेत्र में उतने जी लोगों का भला नहीं कर पाएंगे जितना आप public domain में civil service के माद्ध रहा है और कई ऐसे स्प्रेंट्स होते हैं जो बार बार फेल होते हैं एक्जाम देने के बाद और आपका जो जर्नी है इतना लंबा रहा फो टाइमस अपने एक्जाम को क्रैक किया तो ऐसे स्प्रेंट्स के लिए आप क्या कहना चाहिए देखिए यह सभी के साथ होता है औ और कहां भी जाता है इस exam में आपकी जो talent है वो एक तरफ है और दूसरा है आपका एक patience होना चाहिए क्योंकि हो सकता है आपका एक बार में selection नहीं हो कहींЕТ रहे जाए तो लगा तार एक तो in-trospection हमेशा आपको तो अपने आपको इंट्रोस्पेक्ट करते रहना चाहिए कि कहां पर गलती हो रही मैं कहां पर मिस्स कर रहा हूं तो भी प्रोफेशनल होता क्या है एस्परेंट्स के साथ कई के बार इस इस चीज़ से मैं भी गुज़रा हूं एक्जाम की डिफरेंट चरण है यह प्रेलिम्स एक मेस और तीसरा इंटर्वियो हम कभी-कभी चुनाव गलत करने जाते हैं कभी-कभी हमारा जो प्रिलिम्स हेंगओर इतना ज्यादा हो जाता है कि एक्सपर्ट हो जाते हैं लेकिन मेस जो हैं टौकली हो जाता है उसी तरीके आपके विचार तभी बनेंगे उस जानकारी के आधार पर ही आप प्रस्तूत करेंगे तो वह व्यलिड माने जाएंगे तो कभी कभी हम विचारों में इतना उलड जाते जा फिर उस पर इतना फोकस करते हैं कि जानकारी वाला जो पक्च है वह इग्नौर हो जाता है तो competitive exam में भी आपको हमेशा एक balance रखके चलना पड़ता है यह balance जिसको हमारे philosophy में golden mean कहा गया है यह golden mean life के हर छेत्र में बहुत काम आता है यहां पे भी आपको एक balance रखना है अपको कितना करना है में कितना focus करना है interview के लिए कितना focus करना है लेकिन वाइस वर्से उसकी बहुत अची ट्रीया लेकिन पद़ा चलना प्रेज्स नहीं हो पाता है और इस प्रकार से आपने आपको लगाता आपको इंट्लोस्पेक्ट करना है कि पर उसी तरह को हमारे में कुम्पिटिव एक्शामि में एंटर करते हैं तो हम क्योंकि हम compression में यहां पर प्र सफ माइं नी रखता है कि हैं यहां परी 95 पर सेलेटिव करता है तो आप आपको selection जब लेना है तो अपने दुरबल पक्ष को आपको अपनों ये मजबूती बनाना पड़ेगा आपका जो अच्छा पक्ष है वो तो आपके साथ रहे गहीं लेकिन जो व्यक्ति दुरबल पक्ष को अपनी मजबूती बना लेता है वही competitive exam में अपना successful होता है और जो ब जो भी कर रहे होंगे जैसे preparation start करते हैं तो उसके जैसे आपने बताए कि अलग अलग stages होते हैं हम सभी जानते हैं में होता है तो जो beginners है और जो बार-बार fail हो रहे हैं वह यह जानने की कोसिस आपसे जरूर करेंगे सवाल का answer उनके मन में जरूर होगा कि वह जाने आपका जो प्रिलिंस का प्रेशन रहा उसके लिए आपकी जो strategy ती या फीर इनके लिए strategy जो है वो किस प्रकार से निचाहिए वह देखिए आपने प्रिलिंस की बात की जै आप इस प्रिलिंस का जब आप syllabus देखेंगे तो इस में एक सब्जेक्ट है जनरल सामान निगयां यह जो सामा ätzen क्योंकि यह समान लगता है उतने उसमान को पेपाशा नहीं कहने को सारी चीज़ अंडर धास संसमानय ग्यान है लेकिन फिर भी क्या अगर सभी चीजेश समान ग्यान के अंडर में हैं तो जो exam होता है उसमें कहीं से भी कुछ भी पूछा जाता है क्या नहीं एक syllabus होता है वह syllabus भी exhaustive नहीं होता है वो आपको ऑको दिशा पदान करता था एक विजन पैदान करता है तो सबसे पहले जो नए जो बच्चे हैं जो प्रिलिश की तैयारी करते हैं पहले अपने इस सिलिबस का अध्यन करें और उस शिलिबस को शबदशा ये नसे इसने से अंदर से आये गा यह आपको एक दिशा प्रदान किया और आप अपने आपको शाषन की ओर से एक बार रख करके देखें कि आप एक भावी सिविल सर्वेंट से क्या शाषन की अपेक्षाय हो सकती है इसको अगर अच्छे से मनन कर ले तो आपको दिशाख ख़गः आपको मिल जाएगे इसके बाद आप जो एक जैसे मैंने बात की एक रूची डवलब कीजिए कि आपके प्रदेश में क्या हो रहा है तेश में क्या हरा दुनिया में क्या हूरा है यह रूची क्रिएट करके आप अपना General Studies की तियारी स्टार्ट करना इंतियारी कीजे साथ ही साथ एक चीज और भी मैं बोलूंगा जो PSC के स्टुडेंट्स हैं उनके लिए कि PSC के जो विद्यारती हैं वो भी कई बार यह पजल हो जाते हैं कि यह सवाल कहां से आ गया तो उन इस वज़े से जोड़ी है कि PSC का जब तैयारी कर रहे हैं तो UPSC को भी आप जरूर देखे उसके syllabus का भी अध्यान करें और UPSC में जिस परकार के questions आ रहे हैं उनका भी अध्यान करें ताकि आपको यह समझ में आगा कि अल्टिमेटली PSC और UPSC शासन का ही पार्ट है बड़े रूप में शासन की क्या पेक्षा है प्रदेश लेवल पे शासन की क्या पेक्षा है तो एक आपका जो आउटलूक है वो ब्रॉड होगा और आपको सही अपना दार्या पता चल पाएदा कि आपको क्या करने तो इस से आपको यह जो समानने अध्यन है इसको समानने तरीके से समझने के लिए जोड़ी है कि आप अपना हॉरिजन एक डिफाइन करें पता करें कि कहां कहां तक कोश्चन पूछा जा सकता है और उसके बाद एक रूची लेकर के सारे प्रकार के कोश्चन जो आ चुके हैं वहा की बात है कि मतलब जो आपका प्रिप्रेशन का जर्नी है पूरा उसका जो पहला सीड़ी है वो है आपका सिलेबस तो सिलेबस को जितना बहतर तरीके से आप समझ पाएंगे आपको उतना आसानी होगा आपको एक्जाम करेक करने में प्रिलिम्स की बात होगा इसके बात तो सिलेबस तो सेवंटी सेटी पर सेटी परसेंटी कवर हो जाएगा इस पर आप क्या सुजाओ देना चाहेंगे बहुत अच्छा सवाल अपने पुछा नजी देखें मैं अपनी बात को रखूंगा मेरी समझ में प्रिलिम्स का आशा है जानकारी मेंस का आशा है वीचार और उसकी अव्यक्ति मेंस और इंटर्व्यू अब जैसे मैंने पहले भी बताया कि आपको आपकी विचार रखने के लिए अगर जब तक आपकी आपके पास जानकारी या तत्थ ही नहीं हो तो वह विचार आपके पुखता नहीं माले जाएंगे इस वजह से यह जोड़ी ह जहां पर सक्षात रूप से आपको अपने विचारों को प्रकट करना होता है तो यह सहीं है कि सबसे पहले आप किसी छेत्र में प्रवेश करने हैं तो उस पूरे छेत्र के बारे में जानिये उस फील्ड के बारे में जानिये नो योर यूनिवर्स आप उस प्रकार से कहां तक कोश्चन आ सकते कहां तक आपको मैनद करना है किसने प्रकार से आपको जानकारी इखटा करना है उसको जानिए इसके लिए प्रेलिम्स आपकी सहाता करेगा आपको वह एक हॉरीजन देगा बताया कि आपको यहां तक अपनी जानकारी रखना है दुनिया के बारे में इतन मतलब उसके बाद उस लेवल के बाद आप प्रिलिम्स के तेयारी तो कर रहे होंगे लेकिन आपका टार्गेट होगा में तो इस तरीके से एक इस्तर के बाद सबसे पहले तो आपको प्लेस की तेयारी करना है जब एक कॉंफिडेस आपको आ जाएगा और यह भी परसंट टु बिल्कुल तो सर यहां पर अगर वो प्रिलिम्स से शुरू करें और धीरे-धीरे स्टेजस पर जाए जब वह तो कई बार ऐसा होता है कि वह प्रिलिम्स का प्रिप्रेशन करता है उसका प्रिलिम्स क्रैक हो जाता है उसके बाद मेंस के लिए उसके पास में टाइम नहीं ब त्रसके में से ख्रोड़र इंख्याओ नियुक्त ना ही कि ठाल से मैंस में पतना है तॉ square plotted रहता है ना ही से सब्सक्राइब का savings मेंना मिले तो यह पुंद परक्laub हमारे मन में आता है कि किस प्रेकार से अपनी त्यारी रखना एक मैंने पहले भी जासा आपको बताया कि है में मैं सब्सक्राइब करें कि साथ किसे हो था है तो पूँचा जा सकता है कि यह दा रहत हो इसके बाद आपको एक अनुभव मिलता जाएगा, इसके बाद आपको आपका जो memory power हो दिर दिर आपका increase होते जाएगा, आपको क्या छोड़ना है, क्या पढ़ना है, किस पे कमांड रखना है, दुनिया में बहुत सारी घटना है, घट रही है, लेकिन किन घटनाओं पे आप आपको अपनी दिश्टी रखनी है, कहां से question आ सकता है, यह जो judgment है, यह जो experience है, वो धिरे जिरे आता है, तो यह जो 6 महिने का period है, आप इसमें अपना foundation, जो आपने दसवी, बारवी तक पढ़ाई किया है, उस foundation को भी improve करेंगे, ठीक है, तब जब आप सारी चीज़े सब कर लेंगे, तब आप एक confidence वाले level पर पहुंच जाएंगे, जहां पर आप यह decide कर सकते हैं, कि यहां से अब मुझे प्रिलिस कोई focus करना है, या फिर हम मेंज को कर सकते हैं, तो ideal condition में शुरुआत के कुछ महिने, आप केवल प्रिलिस को focus कीजिए, इसके बाद एक स्तर पर जब करने का, वो कैसा था? जैसे मैंने अभी पताया था कि प्रिलिस में रहते हुए ही, जब दो-तीन महिने बचे थे तो ही तब भी मेंज की त्यारी चल देती और जिस समय प्रिलिम्स एक्जाम हुआ, जब भी हम प्रिलिम्स एक्जाम देते हैं, तो एक intuition एक आ जाता है, कि मेर यहा और सोच्छिया हो सकता है नहीं भी हो सकता है, यज हाँ ही जाएगा, यह दोनों से के प्रिलिम्स की तयारी कर लिकिए है है। ती में अप उसी तयारी को आप अपने लिटेन फॉरम में मतलब आपने जानकाई तो पूरी खटा कर ली मेंस की इसाफ से अब समय आ जाता है मेंस जैसे आप प्रेंज के एक्जाम देते हैं कि आप उसी चीजों को शब्दों में लिखना स्टार्ट करें मेंस में आप देखेंगे कि कई प्रकार के कोश्चन होते हैं मेंस में वेरी जहां पर वेरी शॉर्ट और शॉर्ट टाइप आफ कोश्चन में आपको तू पॉइंट और जानकारी परक आंसर लिखना होता है वहीं मीडियम और लॉंग टाइप आंसर में आपके पास एक थोड़ा इस्पेस होता है जहां पर अपने विचारों को भी अव्यक्ति कर सकत हैं खास तरके लॉंग टाइप आफ आंसर में आप एक उसका इंट्रोड़क्शन दे सकते हैं बॉड़ी लिख सकते हैं और अपने कुछ विचार मौलिक विचार जो आप पाते हैं उस पुरे मुद्दे पर आपका क्या विचार बनता है वो लिख सकते हैं और उसके बाद सब्सक्राइविक से स्टार्ट है तो उनके लिए सवाल खासकर बहुत जरूरी हो जाता है कि इंट्रिव्यू के लिए रणनीती किस प्रकार से होनी चाहिए तेकिए सबसे पहली बात तो आना जी मैं बताओं कि इंट्रिव्यू की कोई रणनीती नहीं होती है एक दिश्ट जो बने आपने जो जानकारी खटा की आपने उस चीज उन चीजों को पिलिम्स और मेस में अवगत करा ही दिया अब फाइनल उसकी अव्यक्ति है साक्षातकार इसे बोला जाता है वो है तो साक्षातकार अभी तक क्योंकि एस्परियंट जो था वह केवल रिटेन फॉर्म म में आप में अपरियर हो रहा था विन इसमे उससे कुछ बूला नहीं पड़ा जो भी उसको जाता है पर अपने बशने हैं आपको को ऑफसर दिया जा रहा है कि आप अपनी बात को प्राश सकते हैं तो इंटेर्वी को भी इसी तरीके से लेना चाहिए कि आपके पास सारी चीजे हैं सारा ग्यान है आपका ग्यान परखा जा चुका है आपके वीचार परखे जा चुके हैं अब आपको इसके अव्यक्ति करनी है तो यह जो अव्यक्ति वाला जो जो आस्पेक्ट है इसके लिए जोड़ी हो जाता है कि जैसे ही आपको पता चलता है कि आपक एक एस्पेरेंट खुझ से भी बात कर सकता है आपको बस यह इंशूर करना है कि आपके विचारों में इस पश्टता हो खास तो पर यह होता कहा है कि हम सोचते तो हैं लेकिन जब बोलने की बारी आती है तो हम उस तरीके से नहीं बोल पाते हैं जैसे हमको बोलना चाहिए खुझ से बात करने स्टार्ट कर दिया इवन रात को भी अपने आप से बात करता तो आवाज निकाल करके बात करता है जब इनसान खुझ से बात करता है तो जितना खुल पाता है वो दूसरों के सामने कोई आपको जज़ नहीं करता हो तो अगर आप गलती भी करते हैं तो आप सुधार सकते हैं ये बहतर तरीका है कि आप खुद कि अब अब इसके आपने आप को अवयर्ट कीजें टुलोम होते हैं मैं बहुत water up आपको बताओ आने जी क्लब हाउस करके एक है वहां पर जितने भी प्रासंगीक मुद्धे वहां उसके बहस होती है तो इस परकार के ने टेक्नोलोजी कभी उसका उपयोग कर सकता उसके फादा ले सकता है क्लब हाउस में क्योंकि आपको जाने के जुरूत नी फिजिकली दूसरे दूसरे डाइवर्स परस्पेक्टिव जो लोग बोलते हैं उनको आप सुन सकते हैं ठीक है तो इस परकार से आप बोलने के प्रैक्टिस कीजिए इंटर्वी के तरी अपने आपको सर हमारे कई ऐसे सवाल था इंटर्वीव में मेडियम को लेकर कि अगर मानली जी अगर वह आप से इंग्लिस में पूछ लिए तो इसका अंसर किस प्रकार से बहुत अच्छा सवाल पूछा अनन जी और सबसे पहले तो मैं यह कह दूं कि लेंग्वेज इस नॉट अप पैरेमीटर तो जज्ज इनिवन्स इंटलिजिए भाशा कोई पैमाना नहीं किसी की बुद्धी मत्या को जज्ब करने का code having said this मैं फिर बी ये कहूंगा Hindi Medium वालो लोगों से कि आप अपने मेडियम पे स्टीक रही है और English medium students से भी मैं यह बोलूंगा एक आप अपने medium पे स्टिक के भी माईन। में हिंदी में कुछ विचार आते हैं क्या उन्टिस मेंOOD तो वहां पर यह भी करता है कि वह किस लेंग्वेज में बात करerekि समीडियों में बात कर रही है वहां पर यह में बात करता है कि क्या बात कर रहा है तो जी असे सिकर्ट रीव fig m कोई English medium वाला यह सोच रहा है कि नहीं मैं अंग्रेजी में अगर बोलूंगा तो क्या उसका इंप्रेशन बनेगा यह मुझे नहीं बोलना चाहिए तो यह गलत है अगर आपको जिस भी लेंग्वेज में अगर कोई हिंदी मीडियम वाला स्टुडेंट है उसके सामने अंग्रेजी में उसको समझ में आ जाता है तो उसका चाहे वह जवाब बिलकुल हिंदी में दे सकता है अगर को सवाल समझ में नहीं आता है तो वह बैठे रहते हैं जो इंटर्व्यू लेने वाले सर लोग उनसे से भी पूछ सकता है कि सर कृपिया इसका हिंदी में मुझे बता दे मैं हिंदी माध्यम से आता हूं वो कभी भी इस चीज का बुरा नहीं मानेंगे कि इसको यह चीज समझ में नहीं है और इमांदारी वहां पर अगर जितना दिखाऊगे उतना आपके लिए बहतर होगा अग अगर आपको English में आती है तो English में आप दें जैसा आपको comfortable feel होता है आप वहां पर बिल्कुल अपने आपको adjust कर सकते हैं सर अगले पड़ाओ की तरफ बढ़ेगे जैसे हम अभी medium की बात कर रहे हैं तो एक धारना बनी हुई है खासकर 36 गड़ में अगर state services की बात करें तो ध समस्ता ओं इसमें कोई सच्चाहिनी है और बलकि मैं यहीं कहना चाहूंगा देखिए इसी तरीके धारना UPSC में बनी हुई जस्ट इस अपोसी डिलिक्ता नहीं है कि वहां पर अंग्री जी माद्यां वालों को प्रास्मित्ता मिलती है इंदी माद्यां मालों को कम मिलती है इस बात में कोई भी सचा ही नहीं है यह नहीं हए कि यह मिडियम से हैं परात क्यासरी बात करता हैaimerICA जैसे तो यहां पर कुछ recht-re bidding वाले हैं ज्यादातर हिंदी माध्यम वाले हैं मेन का बहुल है हिंदी माध्यम वालों कह तो ऐसे में में कोई English मीडियम वाले सिट्स्केयट यह सोचता है कि सारा MuhARA Weekly में मिल रहा है क्लासे हंदी में हो रहे हैं तक है और यहां तुह हंदी तो मैं क्या अंग्रेजी अपनी रखूं या ना रखूं मुझे कैसे किया जाएगा कहिए मेरे अगेस तो नहीं चला जाएगा मैं उन अंग्रेजी मेडियम वाले स्टुटेंट से बात कहना चाहता हूं कि क्योंकि हिंदी तो आपको भी पत्ना आती है एक हिंदी मीडियम वाले स्टुटेंट को भी आती है आपके पास एक एज है इंग्लिश है तो वाइं नौट कैपिलाइज इट राधर दें गिविंग इट अप वाइंट वाइंट आप अपनी बात आपके दिमाग में अगर इंग्लिश में पढ़े हैं तो आप अपने चीजों को अंग्रिजी में ही प्रस्तुट कीजे कहीं भी उससे कोई फरक नहीं पढ़ता अल्टिमेटली अड़ एंड आफ दे दे वाट इस गोईंग तो इस पीक तो कहीं भी ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब कोई एक्जाम हिंदी मतलब कोई भी आपका मीडियम हो वो बैरियर नहीं हो सकता अगर आप जिस लैंग्वेज में इस लैंग्वेज में आगे बढ़िए और यह आपकी डेडिकेशन के उपर में डिपेंड करता है कि आप उस लक्ष की तरफ कितनी मेहनत से आगे बढ़ो या फिर आपका जो मेहना यह है कि चॉप करने के बाद या घर का काम करने के बाद सिर्फ चार से पांच घंटे उनके पास मिलते हैं तो क्या इतने वक्त में एक्जाम को क्रेक किया जा सकते हैं अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने सारे जो एक्जाम्स क्रेक किये वह भी जॉब में रहते हु और आप मैं ही नहीं बहुत सारे एक्जामपल से जहां के लोग जो है हाउस वाइफ रहकर के भी या फिर कोई जॉब में रहकर के भी एक्जाम करेक करते हैं इन फेक्ट मैं इस चीज को ऐसे लेता हूं कि यह जो जॉब में रहना इसको आप दो दिश्टी से लेक सकते हैं एक यह बइस देखने का कि आपके पास समय कम मिलता है दूसरा दिश्टी तो देखने का कि आपके पास पुछ तो है एक ऐसा influenced exam सरी जिसके पास कुछ भी नहीं है उसके में आपके पास कुस तो है एक occupation है तो आप जो अपने आपका समय आप देंगे वह क्वालिटी तिने टाइम देंगे आप जो चार घंटे में पढ़ेंगे आपको पस यह फोकस करना है कि जो आप चार घंटे चो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें क्वालिटी हो वह प्रोफेशनल तो अगर आप इस तरीके से आप देखेंगे तो आपका जो जॉब वाला असपेक्ट है वह भी आपके फिवर में जाएगा क्योंकि आपके दिमाग में कोई प्रेशन नी रहेगा कि आपके पास कुछ नहीं है आपके पास हमेशा एक प्लान बी रहता है तो यह उल्टा आपके पास में बना हुआ है तो आप फ्रेस माइंड से पढ़ सकते हो और जैसे मैंने पहले भी आप लोगों से का है कि कोई मैटर ने करता आप जॉब में हो आप हाउस वाइफ हो अगर आपका गोल क्लियर है आपका टार्गेट क्लियर है तो आप बिल्कुल अचीव कर सक तो हाँ जैसे सर ने बताया कि मैटर ये करता है कि जितना आपके पास में समय है या फिर जो भी आपको वक्त मिलता है चार गंटे पांच गंटे उसे आप किस प्रकास से यूटिलाइस कर रहे हैं क्या बहतर तरीके से कर रहे हैं या ना कर रहे हैं डिपेंड इस पे करता है सर इसके बाद जो मेरा अगला सवाल है कि यह एक लंबा सफर है जो प्रिप्रेशन का दौर है वो एक साल का भी हो सकता है दो साल का भी हो सकता है तो इस बीच में कई सारे चैलेंजेस आते होंगे फैमली चैलेंजेस भी आते होंगे प्रिप्रेशन को लेकर भी चैलेंजेस आ सकते हैं तो ऐसे बीच में कभी कोई एस्पिरेंट्स फ्रस्टेट भी हो जाता होगा कई समस्यों का सामना भी करता होगा तो ऐसे वक्त में चैलेंजे से कैसे बाहर निकला जाए बहुत सही सवाल पूछा अनन जी और यह हम सभी जो एस्पिरेंट्स होते हैं यह जब दौर से पीछे मुण के देखते हैं तो यही वह पीडिड हमको याद आता है तो सबसे पहला जो चैलेंज होता है जो चुनौती आती है आफ्टर ग्रिजुएशन समाजिक एक प्रिशर होता है सभी सभी के लिए होता है चाहे वह लड़की हो या लड़का हो सभी के लिए होता है कि आपका जो बच्चा है वो बिजिशन के बाद कर क्या रहा है अब जब परेंट्स यह बताते हैं कि यह तो यह तो बहुत ज्यादा उमीदें पाल लेते हैं अरे अपको सीधे कलेक्टर बन जाएगा या फिर अभी तक पर तैयारी कर रहा है तो यह जो सोशल एक्सपेक्टेश अपने रिलेटिव के फंक्शन में जा पाता क्योंकि त्यारी भी करना है फिर पूछेंगे कि अभी तक पढ़ी रहो क्या हुआ क्या नहीं हुआ तो एक तरीके से कॉमपरिटिव एक्जाम के जो तैयारी करते हैं वह अपनी दुनिया में हो जाते हैं कई-कई बार जो है व एक मार्क दर्शन का होगा वो आपका जो एक पीर ग्रूप होगा जो आपकी जो कंपनी होगी उसके साथ आप अपनी हर वो चीज़े शेयर कीजिए जो आप अपने रिलेटिस के साथ शेयर करते या फिर और कहीं शेयर करते तो आप उस एक दायरे में रह करके आप अपने स स्नुना हिए पूंटिस मैं एक बोलना चाहूंगा कि यह तो समय भी आपकी तयारी है जगतीं प्रड़ते समय पेपर पड़ते विज्टरव पड़ने में बील्टेयारी है जब आप अपने दोस्ते डिशा को दोस्ते चिंद हें आप पूले से ले नही frameworks और साथ ही साथ आपको अपना मनुरंजन भी करना है अपको अपनी तयारी भी करनी है तो आप इस परकार का जो सोचलाज़िशन वाली जो स्टिति आती उससे आप उभर के आएंगे तीसरा एक चैलेंज होता है जॉब का चेलेंज कि वो हमको लगता है कि जॉब मिल जाए जॉब मिल जाए क्योंकि फाइनेशल प्रॉब्लम भी आने स्टार्ट हो जाता है लड़कियों के सामने कभी-कभी वो शादी का प्रेशर रहता है और वो नैचुरल है तो मैं इसमें यह कहना चाहूंगा कि जब त स्टार्ट है आप वहां तक अपने फ्री स्पेस में तियारी कीजिए जब आपको लगता है कि हाँ आप ऐसी सिती नहीं है तो वह जो जो प्रॉसेस है जिसे किसी की शादी हो रही है कि किसी को कोई जौब करना है तो उससे घबराईए मत यह न सोचिए कि अब मैं जौब कर हमेशा चल दी है मैं बात भी कर रही हूं तो मैं त्यारी कर रही हूं तो वह आपकी त्यारी हमेशा चलती रहेगी और आप सभी सभी आने वाले चैलेंजेस को आप और कम करते हुए आप सक्सेस हो जाएंगे यह बहुत बड़ी बात है कि चैलेंजेस तो लाइफ का इसके अलावा आप सीधा आगे बढ़ते हैं आपका बस टारगेट क्लियर होना चाहिए कि आपको ये करना है तो उमीद करता हूँ कि आपके मन में जो भी डाउट्स थे उस सर ने बहुत अच्छे से क्लियर किया सर के जो भी अनुभाव थे फोर टाइम सीजी पीसी को क्रैक करना थ्री टाइम यूपीसी का मेंस लिखना इतने ही टाइम्स से क्रैक करना एक बहुत बड़ी बात होती है तो इनके अनुभाव से आप सीखिए इनकी बातों को ध्यान से सुनिए और समझ कर आगे बढ़िए आप भी अपनी मन्जिल को जर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले